Hello friends, this is Jyoti, welcome back to my YouTube channel, जहां हम बात करते हैं beauty, health, wellness and much more things. आप मुझे INSTAGRAM, TWITTER और FACEBOOK पे भी फॉलो कर सकते हैं, जिसका मैं आईडी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी। dandruff जो कि बहुत ही कॉमन वर्ड है, इसे हिंदी में रूसी कहते हैं। ये आपके स्कैल्प पे वाइट कलर का फ्लेक्स टाइप का जम जाता है, जिसकी वजह से आपको सर में ईचिंग और हेयर फॉल जैसी समस्याएं क्रिएट हो जाती हैं। कभी-कभी तो इसकी वजह से एम्बैरेसिंग भी फील होती है। dandruff होने का रीज़न ये होता है कि आप ज़्यादा से ज़्यादा टॉक्सिन वाले हेयर प्रोडक्ट का इस्तेमाल कर रहे हैं। सेकंड अगर देखा जाए तो वहीं आप अपने स्कैल्प की ऑयलिंग प्रॉपरली नहीं कर रहे हैं। थर्ड नंबर पे अगर देखा जाए तो अपने हेयर को आप प्रॉपरली वॉश नहीं कर रहे हैं, मतलब आपका स्कैल्प क्लीन नहीं है। अगर फोर्थ नंबर पे देखा जाए तो ये आपके डाइजेशन से प्रॉब्लम है, लाइक आपको ब्लोटिंग, एसिडिटी, ये सारी प्रॉब्लम्स क्रिएट हो रही हैं, या तो आप न्यूट्रिशन सही तरीके से नहीं ले रहे हैं। और सबसे इम्पॉर्टेंट पॉइंट्स फ्रेंड्स, स्ट्रेस की वजह से भी dandruff और हेयर फॉल की समस्याएं आती हैं। मॉडर्न साइंस में देखा जाए तो इसका कोई परमानेंट सॉल्यूशन अभी तक नहीं बना है। जब तक आप इस्तेमाल कर रहे हैं तभी तक उसका सॉल्यूशन है, इसके बाद वो फिर से क्रिएट होने लगता है। लेकिन डोंट वरी फ्रेंड्स, आयुर्वेदा में इसका परमानेंट सॉल्यूशन है। आप होम रेमेडीज़ की सहायता से अपने स्कैल्प के dandruff को परमानेंटली ख़त्म कर सकते हैं। आज मैं जो रेमेडी आप लोग को बताने जा रही हूँ बहुत ही मेडिकेटेड रेमेडी है। इसको आप रेगुलर फॉलो करेंगे तो इससे आपके dandruff परमानेंटली चले जाएंगे। ट्रस्ट मी गाइस, ये ट्राइड, टेस्टेड और सक्सेसफुल मेथड है। इसे मैंने खुद ही अप्लाई किया है, जिसकी वजह से मुझे इसका रिजल्ट 100% मिला है, तभी मैं ये वीडियो आप लोग के साथ शेयर कर रही हूँ। तो चलिए इस रेमेडी को देख लेते हैं बनाना कैसे है। एंटी dandruff ऑयल बनाने के लिए इस तरह से हमें तीन प्रकार की पत्तियां ज़रूरत पड़ेंगी, जिसमें से पहला हमारा नीम की पत्ती है, जिसे हम नॉर्मली कड़वी नीम कहते हैं। दूसरा हमारा मीठी नीम है, जिसे करी लीव्स भी कहा जाता है। तीसरा हमारा कसूरी मेथी, जिसे हम फेनिग्रिक लीफ भी कहते हैं। जी हाँ फ्रेंड्स, ये तीनों पत्तियां चाहिए हमें। अब इस ऑयल को बनाने के लिए इन तीनों पत्तियों को आप इस तरह से डाल लें और उसे अच्छी तरीके से कूट लें। ज़्यादा फाइन पेस्ट बनाने की ज़रूरत नहीं है, बस आप थोड़ा सा क्रश कर लें ताकि उसका जो एक्सट्रैक्ट है वो आपका उस ऑयल में आ जाए। तो इस तरह से हमने इसको कूट लिया है रफली। अब इसके बाद हमें आप इस तरह से इसे एक अलग से बाउल में निकाल लें। याद रहे फ्रेंड्स, प्लास्टिक का कंटेनर यूज़ नहीं करना है। आप कांच का या फिर स्टील का इस टाइप के कंटेनर यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि हमें इनडायरेक्ट हीट देना है। पानी को गर्म होने के लिए रख दिया है फ्रेंड्स। पानी जैसे ही गर्म हो जाएगा हम इसमें ये कटोरी रख देंगे और हम इसमें 100 एम एल कोकोनट ऑयल डाल देंगे।
इसे हम 15 मिनट तक पकाएंगे। 15 मिनट अच्छी तरह से पकाएंगे ताकि उसका जितना भी एक्सट्रैक्ट है वो उसमें आ जाएगा। फ्रेंड्स, नीम जो होता है वो हमारे स्कैल्प से फंगल इन्फेक्शन और ईचिंग को रिड्यूस करने के लिए काफ़ी अच्छा इंग्रेडिएंट माना जाता है। नीम में एंटीबैक्टीरियल और एंटी इन्फ्लामेटरी के गुण होते हैं जो कि आपके बालों को हेल्दी रखने में काफ़ी सहायक होते हैं। इसी तरह से मेथी के भी बहुत सारे बेनिफिट है हेयर से रिलेटेड। आप बालों के लिए जितना भी देखा जाएगा मेथी बहुत अच्छा वर्क करता है। तो इस तरह से अब देखेंगे 15 मिनट बाद इसमें कलर आ गया है ऑयल में। अब इसको हम क्या करेंगे, एक कंटेनर में छान लेंगे। अब लास्ट और इम्पॉर्टेंट स्टेप फ्रेंड्स, dandruff को परमानेंटली ख़त्म करना है तो उसमें एक छोटा सा इंग्रेडिएंट और ऐड करना पड़ेगा जिसे हम कहते हैं कैम्फर और हिंदी में बोलते हैं कपूर। जी हाँ फ्रेंड्स, पूजा वगैरह जहाँ पे होती है वहाँ पे ये कपूर आसानी से मिल जाते हैं और क्रश करके इस तेल में डाल देंगे। अब ये जो तेल है हमारा रेडी हो चुका है अपने बालों में अप्लाई करने के लिए। अगर आपके स्कैल्प पे बहुत ही कम dandruff है तो आप इसे वॉश से आधे घंटे या एक घंटे पहले अपने सर पे अप्लाई करके वॉश कर सकते हैं। जिनको सीवियर dandruff वाली प्रॉब्लम है उनको नाइट में ऑयलिंग करना होगा और नेक्स्ट डे आपको हेयर वॉश करना होगा। तो इससे क्या होगा, 4 से 5 बार जब आप ये प्रोसीजर करेंगे तो इसका रिजल्ट आपको डेफिनेटली देखने को मिल जाएगा। जी हाँ फ्रेंड्स, सो आज का ये dandruff वाला वीडियो आपको कैसा लगा ये कमेंट करके ज़रूर बताइएगा फ्रेंड्स। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, अभी के लिए बाय बाय, साइनिंग ऑफ।